Hello friends, SK11 EXPERT channel में आपका स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं VCT versus TAS full stats plus info, यानी कि जो आपको विक्टोरिया वर्सेस टैस्मेनिया का बीच में ऑस्ट्रेलिया वनडे कप का जो आपको मैच खेला जाता दिखेगा उसके बारे में। तो इस मैच में काफ़ी सारे बड़े बड़े चेंजेस हैं यहाँ पर विक्टोरिया की टीम है, जिससे ये मैच आपके लिए इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा बन सकता है। तो वीडियो को कंप्लीट वॉच करें, आपके लिए काफ़ी अच्छा मैच बन सकता है। तो चलिए फटाफट से मैं वीडियो को स्टार्ट कर लेता हूं। पहले मैं आपको स्क्वाड पर ही लेके चलता हूं। तो ये विक्टोरिया का स्क्वाड है, इन्हीं में से आपको प्लेयर्स खेलते दिख जाएंगे। आप देख लीजिए गाइस स्क्वाड अच्छे से, काफ़ी सारे बड़े बड़े प्लेयर्स हैं जो कि मिसिंग हैं। हम ड्रीम इलेवन की जब टीम डिस्कस करेंगे तब मैं आपको यहाँ पर बता दूंगा। पर ये देख सकते हैं आप टेस्मेनिया का स्क्वाड, मैं यहाँ पर जूम कर देता हूँ। इन्हीं में से आपको टेस्मेनिया के प्लेयर्स खेलते दिख जाएंगे। इसमें कोई चेंज नहीं है, मुझे सेम प्लेइंग इलेवन खेलती दिख रही है। अब मैं आपको आगे लेके चलता हूँ। दोनों टीम्स एक एक मैच खेली है टूर्नामेंट में इस साल और दोनों हार कर आ रही है। तो ये विक्टोरिया का पहले मैच का बैटिंग परफॉर्मेंस देख सकते हैं, इससे आपको बैटिंग ऑर्डर का भी अंदाज़ा लग जाएगा। यहाँ पर मार्कस हैरिस नहीं है इस मैच में, ध्यान रखिएगा। और इस मैच में यहाँ पर मैकेंजी हार्वे को ऐड किया गया है, तो वो आपको ओपन करते दिखेंगे। और बैटिंग ऑर्डर आपको यही देखने को मिल सकता है, एक्सपेक्टेड है। सथरलैंड नहीं है, पैटिंसन नहीं है, तो ये तीन बड़े प्लेयर्स हैं जो कि आज के मैच में विक्टोरिया की तरफ से नहीं खेलने वाले हैं। बॉलिंग में देखेंगे तो आप यहाँ पर सथरलैंड पैटिंसन को तो इग्नोर करिएगा क्योंकि खेलेंगे नहीं। इवेंट्स को देख सकते हैं आप कौन है, हॉलैंड भी नहीं है। तो ये तीन मेन बॉलर्स और एक बैट्समैन, चार चेंजेस है विक्टोरिया में, तो आपको इन चारों प्लेयर्स को सिलेक्ट नहीं करना है। वहीं पर आप फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देख सकते हैं पिछले साल का विक्टोरिया का, ये आपको काफ़ी हेल्प कर सकता है टीम बनाने में। ये आप बैटिंग का देख सकते हैं और ये बॉलिंग का देख सकते हैं। अब मैं आपको कुछ नए प्लेयर्स के बारे में बता देता हूँ। एक प्लेयर है विल पार्कर। विल पार्कर आपको बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि कल आपको डेब्यू करते दिख जाए। ये अभी तक दो फर्स्ट क्लास मैच खेल चुके हैं विक्टोरिया की तरफ से, जिनमें इनके पाँच विकेट हैं। लेग स्पिनर हैं, विकेट ले सकते हैं, बहुत यंग है, अठारह साल के ही है और मैंने इनके बारे में जितना पढ़ा है बहुत अच्छे मुझे ये लगे हैं। तो काफ़ी अच्छी आपके लिए ग्रैंडली की टीम, ग्रैंडली की पिक विल पार्कर बन सकते हैं। आप स्मॉल लीग में भी अपने रिस्क पर ले सकते हैं, अच्छा लेग स्पिनर अच्छे हैं, विकेट्स ले सकते हैं। नेक्स्ट है जेवियन कॉन, जो कि एक नए बॉलर ही हैं। पिछले वीडियो में मैंने इनका स्टैट्स आपको दिखाया था जब मैंने विक्टोरिया का मैच कवर किया था तो इस टूर्नामेंट का, तो आप फिर भी स्टैट्स इनके देख सकते हैं। और जैक इवेंस के भी आप स्टैट देख सकते हैं, दोनों फास्ट बॉलर हैं। जैक इवेंस को आपने यहाँ पर बिग बैश लीग में मेलबर्न रेनेगेड्स की तरफ से खेलते देखा होगा, जो कि इस साल ही खेले थे। उनमें छः मैच में इनको दस विकेट मिला था। इकॉनमी भले ही हाई था लेकिन विकेट टेकर बॉलर है, तो ये भी अच्छा कर सकते हैं। तो इन सब का आप ध्यान रखिएगा। टेस्मेनिया का आप रिसेंट मैच का बैटिंग परफॉर्मेंस देख सकते हैं, इससे आपको बैटिंग ऑर्डर का भी अंदाज़ा लग जाएगा। सेम प्लेयर्स ही हैं, मुझे लगता है यही सेम बैटिंग ऑर्डर आपको देखने को मिलेगा। वहीं पर ये बॉलिंग परफॉर्मेंस आप टेस्मेनिया का देख सकते हैं।
सभी बॉलर्स गाइस इस मैच में भी खेलने वाले हैं। पीटर सिडल को भी ऐड किया गया है, तो हो सकता है वो भी आपको खेलते दिख जाए। अगर सिडल खेलते हैं तो मुझे लगता है रेनबर्ड इस मैच में बाहर जा सकते हैं। अब देखना होगा टीम सिडल को खिलाती है या फिर नहीं। ये टैस्मेनिया का आप लास्ट ईयर का फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देख सकते हैं। ये बैटिंग का है और ये बॉलिंग का है, इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी और आप बहुत अच्छी टीम बना पाइएगा। अब चलिए हम अपनी ड्रीम इलेवन की टीम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर टीम बना के रखी है, मैं अपनी टीम भले ही आपको दिखा दूंगा और सभी प्लेयर्स के बारे में तो मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा ही, लेकिन मैं आपको कभी भी रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप मेरी टीम कॉपी पेस्ट करें। आप खुद की टीम बनाने की कोशिश करें, वो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा और उससे आप काफ़ी अच्छी विनिंग कर पाइएगा। तो ध्यान रखिए, खुद पर गाइस भरोसा करें, वही आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैं एनालिसिस में कोई कमी नहीं करता हूँ, तो आशा करूँगा आपको पसंद आएगी। अब से आपको वीडियो का कोई भी पार्ट मिस नहीं करना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पर स्टार्ट होने वाली है। तो पहले हम आते हैं विकेट कीपर सेक्शन पर। यहाँ पर मैकडॉर्मेट नहीं है, मैथ्यू वेड नहीं है। स्क्वाड में जो प्लेयर्स हैं वो है पीटर हैंड्सकम, टिम पेन और सैम हार्पर। पीटर हैंड्सकम बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, पिछले मैच में भी ठीक खेले थे, इस टूर्नामेंट का जो मैच हुआ था। लेकिन अभी जो शेफील्ड शील्ड वाले गेम्स हुए हैं, अगर आपने खेले होंगे तो आपको पता होगा, दो गेम्स हुए, दोनों में पीटर हैंड्सकम ने काफ़ी अच्छी सेंचुरी की है, काफ़ी अच्छे फॉर्म में चल रहे, अच्छे प्लेयर है, टेक्निकल स्ट्रॉन्ग है, तो इनको तो हम जरूर लेंगे, जो कि वन डाउन आ रहे हैं, टू डाउन आ रहे हैं सॉरी। और टिम पेन को हम लेंगे, जो कि पिछले मैच में ओपन ओपनिंग करने आ गए थे और विकेट कीपिंग भी करेंगे। और आपको पता होगा ऑस्ट्रेलिया के कैप्टन भी हैं और ओपन कर रहे तो हमारे लिए मस्ट पिक है, तो हम दोनों के साथ जाना पस-, पसंद करेंगे। हार्पर भी आपके लिए बहुत अच्छी ग्रैंड लीग की पिक रहेगी क्योंकि ओपन कर रहे हैं, लेकिन इनको मैं ज़्यादा टी ट्वेंटी का बैट्समैन मानता हूँ, फिर भी आपको ट्राई करना है तो कर सकते हैं। लेकिन ये तेज़ी से ही रन बनाएंगे, या तो ये तेज़ी से रन बनाएंगे और नहीं तो जल्दी आउट होंगे। लेकिन ध्यान रखिए विकेट कीपिंग के पॉइंट आपको हार्पर दिलाएंगे, तो आप इनको भी ले सकते हैं। बैटिंग सेक्शन पर जॉर्डन सिल्क, निक मैडिनसन और सेलेब जुएल, तीनों को मैं ले रहा हूँ। जॉर्डन सिल्क पिछला मैच, पहला मैच जो था टूर्नामेंट में, उसमें बहुत अच्छा खेले और आपने इनको बिग बैश लीग में भी खेलते देखा होगा, बहुत अच्छे फील्डर भी हैं, काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है, तो इनको मैं ले रहा हूँ। मेडिनसन काफ़ी दिनों से ये भी खेल रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया के लिए भी एक दो मैच खेल चुके हैं, उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा था टीम में, इसलिए कंटिन्यू नहीं कर पाए थे, लेकिन डोमेस्टिक में काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है, अच्छे प्लेयर है। वन डाउन आ रहे हैं तो हम इनको भी लेंगे। और सेलेब जोएल जो कि ओपन करेंगे, पिछले मैच में भी मैंने इनको बोला था आपको जीएल में ट्राई करने के लिए, पिछला मैच में भी काफ़ी यहाँ पर आक्रमण के साथ खेले थे, अच्छे प्लेयर हैं, ओपन करेंगे, हम इनको भी ट्राई करते हैं। आ, आपके पास ऑप्शन अच्छी है, मार्कस हैरिस नहीं है, आपको नहीं ट्राई करना है। मैनचेस्टर राइट पिछ-, पिछले साल दो ही मैच खेले थे लेकिन अच्छे लगे थे, जीएल में आपको राइट को ट्राई करना है। जैक डूरन भी जीएल की बहुत अच्छी पिक है, अगर आपने अभी शेफील्ड शील्ड वाला मैच देखा होगा, अगर आपने खेला होगा तो उसमें जैक डूरन ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया रिसेंट वाले मैच में, सेंचुरी की, लेकिन ये बहुत स्लो खेलते हैं, इसलिए मैं अभी के लिए यहाँ पर स्मॉल लीग में रिकमेंड नहीं करूँगा, जीएल में आप प्लीज़ ट्राई कर सकते हैं। फ्रेजर मैकगर्क नीचे आ रहे हैं, उतना रिकमेंड नहीं करूँगा, उनसे बेटर आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हैं मैकेंजी हार्वे को, जो कि एक्सपेक्टेड है ओपन करेंगे, अच्छे प्लेयर हैं, ऑस्ट्रेलिया के कैप्टन थे अंडर 19 वर्ल्ड कप में जो कि 2020 में हुई थी, तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं, अच्छे प्लेयर है, बिग बैश लीग में भी मेलबर्न रेनेगेड्स की तरफ से खेले थे, तो आप इनको मस्ट जीएल में ट्राई करेगा।
ओबेन बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, पिछले मैच में बॉलिंग करने भी आए थे तो जीएल में मैं भी ट्राई कर सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन पर आता हूँ, जहाँ पर व्यू वेबस्टर और मैट शॉर्ट, इन दोनों को ले रहा हूँ। दोनों बैटिंग बॉलिंग ज़्यादा कर सकते हैं, दोनों ऑफ स्पिन डालेंगे और साथ में बैटिंग। वेबस्टर तो ज़्यादा बॉलिंग करेंगे, शॉर्ट कम करेंगे, लेकिन फिर भी डाल सकते हैं। और कुछ खास ऑप्शन नहीं है, सथरलैंड इस मैच के लिए अवेलेबल नहीं है, मत ट्राई करिएगा। एक मर्फी है स्क्वाड में, इन, इनके बारे में आपको बता देता हूं, अगर खेलते हैं तो आप ले सकते हैं। ऑफ स्पिनर है जो कि थोड़ी सी बैटिंग करते हैं। अंडर 19 वर्ल्ड कप खेले थे ऑस्ट्रेलिया के लिए 2020 में, जिसमें परफॉर्मेंस ठीक था, ठीक ठाक था ही था, तो आप इनको चाहे तो ले सकते हैं ग्रैंड लीग में। बॉलिंग पर आते हैं, जहां पर यहाँ पर हम लेंगे जैक्सन बर्ड को, उसके अलावा नेथन एलिस को और यहाँ पर विल पार्कर को और जैक इवेंस को। बर्ड और नेथन एलिस आपके लिए मस्ट पिक है, दोनों पिछले साल भी काफ़ी अच्छा खेले थे। अभी शेफील्ड शील्ड वाले मैच में भी बर्ड का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा था। आप पीटर सीडल को ले सकते हैं जो कि स्क्वाड में ऐड किए गए हैं, आप उनको ले सकते हैं। बॉलर नहीं है, पैटिंसन को नहीं खेलेंगे और हॉलैंड ये दोनों भी नहीं खेलेंगे, तो इन दोनों को आप इग्नोर करिएगा। मैरीडिथ नहीं है, रेनबर्ड मुझे लगता है इस मैच में अगर पीटर सीडल खेलेंगे तो रेनबर्ड नहीं खेलेंगे, तो रिस्की है। जैबियन कॉन को ले सकते हैं, एंड्रूज को आप ले सकते हैं जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, थोड़ी सी बैटिंग। पार्कर को मैं अपने रिस्क पर ले रहा हूँ जो कि लेग स्पिनर है, मुझे उम्मीद है ये विकेट्स लेंगे, इसलिए मैं इनको ले रहा हूँ। और जैक इवेंस को भी मैं ले रहा हूँ जो कि मुझे एक विकेट टेकर बॉलर लगते हैं, इसलिए इनको पिक कर रहा हूँ। आप चाहे तो जैक इवेंस की जगह पर यहाँ पर आपकी कॉल रहेगी, आप जैबियन कॉन को भी ले सकते हैं, वो भी आपके लिए ठीक प्लेयर रहेंगे। दो प्लेयर और ऐड किए गए हैं, उनके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। एक यहाँ पर प्लेयर है बी काउच जो कि फास्ट बॉलर है, खेलते हैं तो जीएल में ट्राई कर सकते हैं। इनका यहाँ पर ये टैस्मेनिया ए के लिए खेले थे, उसमें इन्होंने तीन विकेट लिए थे। एलियट भी एक ठीक प्लेयर है, अगर खेलते हैं, इन दोनों में से कोई एक खेलेगा, दोनों फास्ट बॉलर हैं तो आप उनको जीएल में ही ट्राई करिएगा, स्मॉल लीग में उतना रिकमेंड नहीं करूंगा। तो ये अभी के लिए हमारी टीम बन जाती है, जिसमें कैप्टनसी मैं दूंगा पीटर हैंड्सकम को जो कि बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, इनको मैं कैप्टनसी दे रहा हूँ और वाइस कैप्टनसी दे रहा हूँ व्यू वेबस्टर को। आप चेंज भी कर सकते हैं, मैं आपको कुछ ऑप्शन दे देता हूँ। इस मैच में सबसे ज़्यादा लोग जॉर्डन सिल्क को करने वाले हैं, तो आप उनको ट्राई कर सकते हैं। ये तीन प्लेयर्स हो गए। उसके अलावा Tim Paine open plus wicket keeping आपको दे रहे हैं, तो ये भी अच्छे रहेंगे। बॉलिंग में किसी को ट्राई करना है तो आप नेथन एलिस को कर सकते हैं जो कि थोड़ी सी आपको बैटिंग भी कर कर दे देंगे। तो ये सब कुछ ऑप्शन आपके लिए सीवीसी की, जिनको आप स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हैं। ग्रैंड लीग में आप निक मेडिनसन को ट्राई करिएगा, पेन को आपको ट्राई करना ही है, सेलेब जुएल को ट्राई कर सकते हैं। उसके अलावा आप यहाँ पर ट्राई करना चाहते हैं तो मैट शॉर्ट को भी कर सकते हैं। तो ये चार प्लेयर्स को आप जीएल में ट्राई कर सकते हैं। ये अभी के लिए गाइस टीम है, इसे आप बिल्कुल भी फाइनल टीम ना समझें। फाइनल टीम अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगी, तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं कर पाए हैं तो फटाफट से हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लें। वहीं पर मैं आपको फाइनल टीम अपडेट मॉर्निंग में लाइनअप्स आने के बाद अपडेट कर दूंगा। तो आशा करूंगा गाइज आप इस वीडियो से कुछ सीख कर गए होंगे। अगर आपको ऐसा लगा हो कि आपको टीम बनाने में मैंने थोड़ी भी हेल्प की हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को भी ऑन कर सकते हैं ताकि आप आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें।